अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत भूलिए ताकि आपको मिले मेरे हर नए वीडियो को नोटिफिकेशन तुरंत और आप मुझे फॉलो कीजिए इंस्टागाम आईजी कीजिए मेरे फेस्बुक पेज़ पर मेरे सबी वीडियो के अपडेट्स आपको मिल सकते हैं और आइजी टीव पर आपको मिलेंगे अपसे लव मैसेज़ तो महां पर भी मुझे फॉलो करना मत भूलिए और टेरो रीडिंग्स देखने के अलावा अगर आपको के पास कोई क्वेशन है जिनके आपको एंसर चाहिए तो मेरे चैनल के आप मेंबर बन जाएए मेरे वीडियो के नीचे जॉइन बटन होता है क्लिक कीजिए 2.99 रुपीज के मंथली पेमेंट पर आप माइंडफुल जर्नी के मेंबर बन सकते हैं हर महीने होने वारे लाइप कोईशन आ फसे हुए है कि आपको एक पर्सनल गाइडेंस चाहिए या आप जानना चाहते है कि इस सिच्वेशन में आपको क्या कदम उठाने चाहिए तो बुक कीजिए मेरे साथ एक परसनल रीडिंग आज ही वाटसप कीजिए मुझे 74248-30000 पर और अपनी लिए परसनल गाइडेंस बुक करवाये है तो चलिए आज हम बात करेंगी वरष्टिक राशि वाले लोगों के बारे में उसकॉर्प्यो सायन के बारे में क्या एणर्जी निकलकर आती इतल जो अपर इकर से पीटेंगे की रश्चिक राशि कि लोग कैसे होते तो वरष्टिक राशि की इणिसकॉर् साथ यह बुद्धिमान भी होते हैं किसी अपने किसी नए आइडियास पर काम करना तो काफी बुद्धिमान राव तरह के यह लोग होते हैं कल्थना शक्ति यानिकी विजुलाइजेशन पावर या इनके क्रियेटिव पावर बहुत अच्छी होती हैं लेकिन क्योंकि मंगल इनका स्वामी है तो यह थोड़े दबंग होते हैं बोल्ड टाइप के होते हैं पर साथ में संकल्प शक्ति अच्छी होने के वेज़े से किसी काम को अगर करने पर απल से अब होते हैं बहुत अच्छे से लव रेलेशनिशिफ से अपने लवर्र के साथ में अच्छा लव。 थो सावित वसकते आ ये थोड़े जिद्दी भी होते हैं, ये अडियल भी होते हैं, इस तरीके से इनकी थोड़ी थोड़ी बाते कुछ पॉजिटिव हैं, कुछ नेगेटिव हैं, कुछ रहस्य महीं, रहस्य चुपा के रखना, गोपनी रखना बातों को गुमा गुमा कर बताना या जटिल बनान ये भी इनकी नेगेटिव ट्रेट्स होती है हलंकी अगर ये आपके दोस्त हैं तो आपको इनसे डरने के जरूत नहीं ये काफी वफादार दोस्ते हैं बहुत अच्छे प्रेवी थाबित होते हैं अगर लेकिन आपने इनको क्योंकि स्कॉर्पियों इनका साइन है तो अगर आपने इनको कही न कही परिशान किया तो फिर ये आपसे बदले की भावना रख सकते हैं तो ये है व्रस्टिक राशी वालों के करेक्टर तो अब मैं बताना चाहते हूं क्या एनरजी निकल कर आई हैं मेरे पास में तो हमारे पास बॉटम आफ देग पर मेरे पास कार्ड अब तो हमारे पास बॉटम आफ देग पर मेरे पास मेजिशन कार्ड और उसके बाद मेरे पास क्वीन आफ कार्ड तो जहां तक मुझे ऐसा लगता है की प्रस्टिक राशी वाले जहां तक जो हैं और किसी तरह के लव रिलेशन में हैं और उनको किसी से प्यार है या वो कि हराई से प्यार करता, they are in deep love with someone or someone is in deep love with them लेकिन और आप इस प्यार में कुछ अच्छा manifest भी करना चाहते हैं, आप इस प्यार को किसी लेवल पर ले जाना भी चाहते हैं आप इस प्यार को अपनी जिंदगी में पाना भी चाहते हैं और अगर आप चाहें, अगर आप दर्ड निश्चे कर लें, अगर आप डिटर्माइन कर लें कि मुझे यह लव मेरी लाइफ में चाहिए, तो आपको मिल भी सकता है लेकिन कहीं ने कहीं आप क्रॉस रोड पर हैं, क्योंकि हर तरह की पावर आपके मेजिशन कार्ड है हमारे पास तो अपनी लाइफ को किस दिशा में ले जाना है, किस दिशा में गुमाना है, यह पावर इस वक्त आपके हाथ में है और I think यह समय आप decide कर रहे हैं decision लेना चाहिए कि आपको क्या decision लेना चाहिए आप मेरे heart के according में decision लो या मेरे mind के according में decision लो इस तरह के उलट फेर में, इस तरह के mindset में इस वक्त में आप है और इसलिए आप इस वक्त में कोई भी decision नहीं ले रहे हैं और आपके जिन्दगी में, आपके मन में क्योंकि कुछ ना कुछ रहस्य तो जरूर है जो आपने छुपा रखें, यह रहस्य आपके किसी love relation से related हो सकते हैं, आपके किसी affair से related हो सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि secretly आप अपने lover से मिलने के लिए आप travel करते हो, याप secretly अपने इस love relation के साथ आप chatting करते हो, secretly, यह relationship आपका secret है, that is what I want to say, that is what my point is कि आपकी life में एक secret love relation है, और इस love relation को आप अपनी life में manifest करना चाहते हैं, आप पाना चाहते हैं, आप इस व्यक्ति के साथ होना चाहते हैं, में भी आप इसके साथ किसी तरह के communication में हैं, आप इसकी तरफ हो स और यह बात लोगों से चुपी हुई है, यह बात अभी लोगों को पता नहीं है, और आपको actually पता नहीं है कि इस love relation को अपनी life में कैसे manifest किया जाए, और इसलिए आप एक decision point पर हैं, और इसलिए आपने इस relationship को अभी भी secretive रख रखाया, you are like thinking, contemplating की what should I do, where should I go, what should I decide, इस त आपके लिए आपके लिए, तो builder card है मेरे पास में, your innate ability to build and create bring you deep sense of accomplishment, देखिये मुझे जाब तक ऐसा लगता है creative expression, उसके बाद मैं थोड़ा सा इसको इन cards के reference में अगर मैं देखती हूं तो, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी life में 2 लोग है, आपकी life में 2 लोग है, एक जो है आपका lover है, आपका love partner है, और एक व्यक्ति और है आपकी life में, जो कि आपके साथ में, जिसका influence आपकी life में इतना जादा है, कि उस influence की वजए से आप कहीं कहीं burden में आ रहे हैं, और आप pain में हैं, कुछ नकुछ चीज एक end हो रही है, एक चीज नई शुरुआत करना चाहते ह एक चीज की आप शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन आप decide नहीं कर पा रहे हैं, कि आप इन दो में से किस एक को चुने, क्योंकि एक जगे एक तरफ आपका heart है, एक तरफ आपका heart है, और एक तरफ आपका practical mind, यानि लॉजिकल mind, आपको logical mind से अगर सोचते हैं, तो आपको queen of Ariel का चैन करना चाहिए, क्योंकि queen of Ariel के साथ नहीं आपका mature, practical, generous, happy, nurture yourself and those who love the ability to make anything more beautiful, practical and wise advice, yes, अगर आप practically सोचते हैं, wise mind से सोचते हैं, wisdom के साथ सोचते हैं, तो आपको queen of Ariel, यानि कि आपके एक mature, committed partner के साथ होना चाहिए, और अगर आप अपने heart से सोचते हैं, तो आपको heart, deeply emotional commitment, the power of love, I think एक जगे पर आपका love commitment है, और एक जगे पर आपका जो है वो physical commitment है, और ये दोनों आप, इस दोनों के वज़े 10 of Michaels, you are in great pain, आपको बहुत pain में हैं, आप बहुत pain में हैं, आप बहुत तकलीफ में हैं, a situation has ended and you are finally free, और आप एक condition को free करके निकलना चाते हैं, दूसरे में enter करना चाते हैं, और अब आपके लिए guidance भी है, और आप ऐसा शयद कर भी रहे हूं कि past life, past जो आपका connection है, उसको आप पीछे छोड़कर, आप एक नए दिशा में एक नई, नई beginning की तरफ बढ़ रहे हैं, पर आप बढ़ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि आपको यह समझ में नहीं आ रहा है कि कहां बढ़ूं और कहां छोड़ूं, यह चीज आपको समझ में नहीं आ रही है, हलांकि आपको यह बात पता है कि समय the chariot card आगे बढ़ करने की कोशिश करें, सोच, विचार करने की कोशिश कर रहे हैं, और सही decision आप लेने की कोशिश कर रहे हैं, कि ultimately मुझे बढ़ना किस दिशा में, ultimately मुझे पाना क्या है, इस तरह कि आपके यहां पर मुझे energy नजर आ रही है, और उसके बाद मेरे पास यह जो builder card हो, creative expression card है, त जिस पर आप और निर्मान नहीं कर सकते हैं, यानि ऐसा क्या है जिस पर आप और energy time नहीं देना चाहिए, आपको पता है, और क्या है जिस पर आपको time और energy देना चाहिए, और अगर अभी भी आप confused हैं इस बारे में, तो आपके लिए guidance, creative expression लिखिए आप या तो अपने दिखिए, draw कीजिए, या आपको किसी से communicate करके बातचीत को साफ करना है, तो आप communicate कर दिए, at least आप अपने आपको express कीजिए, कि आप actual में चाहते क्या हैं, और जब आपके expression अंदर से बाहर निकलेंगे, आपके expressions बाहर निकलेंगे, तो actually आपका जो pain होगा, वो बाहर निकला और आप actually decide कर पाओगे कि अब आपको आगे की जिम्गी में कहा जाना चाहिए, क्या बढ़ा होगा, जो clarity, जो confusion आपके दिमागों है, जो clarity पाने कि आप कोशिश कर रहे हैं, इसके लिए आप express करना शुरू कीजिए, आप लिखना शुरू कीजिए, या फिर आप बोलना आपको बोला, आप already जानते हो कि सही क्या है और गलत क्या है, within you recite great treasures, vast reserves of strength, courage, wisdom, compassion and love, yes, आपके अंदर बहुत बड़ा खजाना चुपा हुआ है, strength का, courage का, wisdom का, compassion का और love का, और अगर आप wisdom के साथ काम लें, अगर आप अपनी inner knowing से पूछें कि actual में आपको करना क्या चाहिए तो आपको सही रास्ता मिल जाएगा, connect deeply with your breathing, imagine you become your breath, यह देखे आपके लिए यहापर breathing का कार्ड भी आए, आप देख रहे हैं, यहापर भी आपके लिए, अगर आपको confused है, अगर आपको समझ भी नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, तो थोड़े से वे के लिए अ your mind and there is no need to connect to them, just feel all being, आपको काई जा रहा है, observe किजिए, अपनी thoughts को, अपनी thoughts को, अपनी thoughts को, यहां पर भी है, creative expression को भी है, मतलब जो भी thoughts आपके आ रहे हैं, उनको बाहर निकाले, उनको observe किजिए, mind में भी आप सोचिए कि मैं एक्चिन में सोच क्या रहा हूं, मेरे thoughts क्या open your heart and feel into the very being of you, move through your day and night in the presence of your knowing, आपको present में रहने के जरह होते हैं, आपको present moment में रहने के जरह होते हैं, क्या कुछ घट रहा है, क्या कुछ दिमाग में चल रहा है, इसको आप keenly observe कीजिए, ध्यान सो observe कीजिए, तो आपको सही सही पता चलेगा कि actual में हो क्या रहा है, और आपके लिए आपर कार्ड आया है, जो मैंने आपको पहली बोला था, वेर इस देट कार्ड, येस, पुट दा पास्ट बिहाइंड, आप बहुत ज्यादा पास्ट के बारे में ही सोच जा रहा है, अभी भी आपके पिछली घटना है, पिछली लोगों के बारे में ही आप सो चुपा कर रखा हुआ है, और ये चीज़ को जब तक आप बार में निकालेंगे, आप एक्सप्रेस नहीं करेंगे, और तब तक ये पेन आप मेंसे नहीं जाएगा, और इस पेन को निकालने के लिए मेडिकेट कीजिए थोड़ा सा श्वास धियान कीजिए, अपने विचा अभी भी घिरे हुए हैं, और आप अपने पास्ट से रिलीज नहीं कर पा रहे हैं, तो रेकी कीजिए माने अपने उपर एनर्जी हीलिंग का काम कीजिए, ये वाला काम जो है, मेडिटेशन ये भी एनर्जी हीलिंग का काम होता है, तो अगर आपनी जिंगी में पॉजिट आपको आपको आपके सोल का हायर परपस एक्टूल में आपका परपस किया यह आपको समझ में आएगा आगे का रास्ता आपके लिए खुले इसके लिए आपको आपके साहरा ले सकते हैं और जब आप ऐसा करेंगे तो आप अपने एक्ट वाइट फील करेंगे आप इनलाइटन होंगे आप हील होंगे और आप अपने डिसीजन ज्यादा लविंग और ज्यादा विज्डम के साथ में आप अपने डिसीजन ले पाएंगे और इस वक्त में आप जो helplessness फील करें या जो dis empowerment आपके अंदर आपको feeling आ रहे है यह weakness की feeling भी आपकी चली जाएगी थोड़ा सा silence में बैठी है शांती में बैठी है meditate कीजिए अपने thoughts को observe कीजिए अपने past से release होने के कोशिश कीजिए तो आपको clarity मिल पाएगी कि अब आपको आगे के जिंदिये में किस दिशा में जाना है किस चीज का चुनाव करना है और किस चीज को चोड़कर आगे बढ़ जाना है तो इस तरह की energy थी हमारे Scorpio या व्रश्टिक राशी वाले लोगों के लिए तो जल्दी से मुझे comment करके बताईए मुझे मेरे वीडियो को like जरूर से कीजिए और अब से मैंने ये decide किया है कि मेरे जिस वीडियो को सबसे ज़्यादा likes मिलेंगे और जिस पर मुझे सबसे ज़्यादा बहतर comments मिलेंगे उस particular राशी के लिए मैं love reading सबसे पहले बनाऊंगी तो जल्दी से Scorpio people like कर दीजिए comment कर दीजिए अगर आपको अपने love reading जल्दी चाहिए तो thank you very much for watching I'll be back soon till then stay happy, stay blessed, bye bye